हेलो फ्रेंट्स मैं दीपादी पाटी आज हमने इए वीडियो इसलिए बढ़ाया है कि बहुत सारे पैरेंट्स हैं जिनके मन में अबैकर्स और ब्रेंड डेवलूपिंग को लेके सवा थे तो आज हम इस वीडियो के जरीए आपको उन सवालों के जवाब देने वाले हैं हमें हर शेत्र में फिर वो मेडिसिन हो इंजिनियरिंग हो लौ हो या आर्ट हो हर इसे शेत्र में हमें मैक्स की जरूरत है अब आकर्स ऐसा माध्यम है जिसमें ब्रेंट्स के जरीए आपको एडिशन, सब्ट्रेक्शन, डिविजन, मल्टिफिकेशन सिखाया जाता है अगर हम देखें तो बहुत सारे जगहों में या देशों में काउंटिंग के लिए कैल्कुलेटर यूज किया जाता है लेकिन अब आकर्स की मदद से आप यही चीज़े सिफ वीजुली कुछ सेकन में ही कर सकते हो तो आगे मैं आपको बताने वाली हूँ कि वीजुली अबैकर्स के जरीए आप सम्स कैसे सौल कर जबते हो लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहती हूँ कि उसके साथ ही हम बात में आपको बताने वाले है कि ब्रेन डेवलपिंग क्या है और अपकी अबैकर्स के जरीए आपके बच्चों का ब्रेग किस तरह से टेवलप किया जाता है तो उससे पहले मैं आपको मेरे एक स्टूडेंट्स का वीडियो दिखाने वाली हूँ कि किस तरह से बच्चे अबैकर्स के माध्यम से वीजुली सम्स सौल करते है Are you ready to solve a few problems Sritima? Yes ma'am Okay 3757 1530 807 656 837 113 652 8352 1157 7729 5979 6997 2656 8954 8413 41885 45 x 57 2565 62 x 81 5022 5022 Division 3129 Divide 7 447 4625 Divide 5 925 925 925 925 925 104 156 156 208 260 312 364 416 468 520 520 Hello friends अभी आपने देखा कि मेरे स्टूरंट्स ने जो सम्स सौल करने के लिए कैल्कुलेटर पे आपको कुछ मिरेट्स लगते हैं वही सम्स उसने कुछ सेकेंद में ही वीजुली सौल कर दिये हैं यह हुआ अब आपको आपको बताने वाली हूँ ब्रेट डेवलोपिंग के बाले में आप सभी ने सुना होगा कि बच्चों का ब्रेट बहुत ही पावर्फुल रहता है लेकिन कॉंसेंट्रेशन कम होने के कारण क्योंकि यह जो बच्चों की एज रहती है उसके कारण बच्चे एक चीज़ पे जादा वग रहें जैसे कि वीडियो गेप, मोबाईल, कार्टून इस तरह की चीज़ों की वज़ा से बच्चों का कॉंसेंट्रेशन लेवल कम हो रहा है और इस वज़ा से बच्चे स्कूल में पढ़ाई में पीछे रह रहे हैं और पढ़ाई में पीछे रहने के कारण उनका आईक्यू भी कम रहता है तो अगर हम देखे तो आज के पैरेंट्स के सामने बहुत बढ़ा सवाल है कि बच्चों का कॉंफिडेंस लेवल, कॉंसेंट्रेशन लेवल, आईक्यू लेवल किस तरह से बढ़ाया जाये तो हम यही अपैकस के मार्ध्यम से आपके बच्चों का concentrations लेवल बढ़ाते हैं अगर आप बच्चों को force करेंगे पढ़ाई के लिए तो फिर हो चिड़ जाते हैं और पढ़ाई से नपरत करने लगते हैं लेकिन हम अबैकस की माध्यम से बच्चों को हसते खेलते मैच सी करते हैं आपने सुना होगा कि वैद्यानिकों ने पाया है कि हमारा दिमाग दो अलग-अलग हिस्सों में काम करता है वो इस तरह हमारा left brain का कारिय है logic, sequencing, math, science, language, fact, think in word और हमारे right brain का प्रमुकारिय है creativity, imaginations, intuitions, arts, non-verbal और visualizations During lifetime, average person hardly uses right brain इसका मतलब है जो बच्चे paint का अगज इस्तमाल करते है वो केवल अपने left brain का ही इस्तमाल करते है और उनका right brain active नहीं होता बलकि abacus सिखने वाले पच्चे अपने right brain का इस्तमाल करके abacus tool को मन में visualize करते हुए और memory में number को याद रखते है और इस तरह वो अपने दिमाग का पूरा इस्तमाल करते है और इसी वज़स से बच्चों का concentration level बढ़ जाता है और उनका confidence और IQ level भी बढ़ जाता है लेकिन इन चीजों के लिए आपको daily practice की जरूरत है और ये आपको मिलती है regularly abacus classes से और अगर आपने अपने level पूरे किये तो ही आपको abacus का फाइदा मिलता है तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो like, share और subscribe करें हमारे YouTube चानल को क्योंकि आने वाले वीडियो में हम आपके लिए abacus के साथ अलग-अलग courses की जानकारी लेकर आ रहे है